हेलो दोस्तों, मैं अविराज त्रिवेदी आप सभी का स्वागत करता हूं विकास STUDY circle के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की क्लास में हम लोग KVS PRT परीक्षा के क्रम में hindi का प्रैक्टिस सेट नंबर एक हल करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को बिना स्किप किए हुए वीडियो के साथ अंत तक अवश्य बने रहें और चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और वीडियो को शेयर भी करें। दोस्तों, जैसा कि आपको सभी को पता होगा कि आपका KVS PRT का एग्ज़ाम 21 फरवरी से 28 फरवरी तक प्रस्तावित है। तो दोस्तों, आप सभी ने इसका सिलेबस भी देख रखा होगा, आप सभी को जानकारी होगी कि इसके पार्ट एक में hindi के 10 प्रश्न पूछे जाएंगे और पार्ट सेकंड में hindi के 20 प्रश्न पूछे जाएंगे। तो दोस्तों, आज की क्लास में हम लोग पूरे 30 प्रश्नों को हल करेंगे और दोस्तों, वीडियो को वीडियो के साथ अंत तक आप लोग अवश्य बने रहें और आप लोग अपना अपना स्कोर कार्ड हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों, समय बहुत कम है, इस टाइम आप लोग जितनी अच्छी प्रैक्टिस करके जाएंगे पेपर में आप लोगों को उतनी ही अधिक हेल्प मिलेगी। चलिए दोस्तों, समय को बिना वेस्ट किए हुए अपनी आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, ये एक साइन बना है, लिखा है अंदर कोष्ठांकित विराम चिन्ह का नाम क्या है। इस विराम चिन्ह का नाम पूछा गया है क्या है, ये चीज आप लोगों को बतानी है। पहला ऑप्शन है योजना विराम, अगला है अर्ध विराम, अगला है अल्प विराम और अगला है निर्देशक चिन्ह। तो दोस्तों, ऊपर एक बिंदु नीचे एक कामा, ये अर्ध विराम का साइन होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। और दोस्तों, अगर यहाँ पे अल्प विराम की बात कर ली जाए कि अल्प विराम का साइन या चिन्ह क्या होता है, तो अल्प विराम का चिन्ह होता है सिंगल कामा। और दोस्तों, अगर निर्देशक चिन्ह की बात कर ली जाए तो निर्देशक चिन्ह क्या होता है, ऐसे ये डैश। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। तो क्वेश्चन नंबर एक का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, अल्प विराम। ये अल्प विराम का साइन है, सॉरी दोस्तों, अल्प नहीं अर्ध विराम का साइन है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, रचना की दृष्टि से क्रिया के भेद हैं। रचना की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद होते हैं, ये चीज आप लोगों को बतानी है। पहला ऑप्शन है तीन, दूसरा है दो, तीसरा है चार, चौथा है पांच। तो दोस्तों, आप लोग याद रखना, रचना के आधार पर क्रिया के सामान्यतः दो भेद होते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और अगर उन दो भेदों की बात कर ली जाए कि वो दो भेद होते कौन-कौन से हैं, तो रचना के आधार पर क्रिया के दो भेद होते हैं। पहला होता है सकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया, और दूसरा होता है अकर्मक क्रिया, अकर्मक क्रिया। तो दोस्तों रचना के आधार पर क्रिया के कौन-कौन से भेद होते हैं? दो भेद होते हैं। पहला होता है सकर्मक क्रिया और दूसरा होता है अकर्मक क्रिया। दोस्तों अगर हम लोग सकर्मक क्रिया की बात करें कि सकर्मक क्रिया की डिफिनीशन क्या कह होती है, तो दोस्तों सकर्मक क्रिया उसे कहते हैं जिसका कर्म हो या जिसके साथ कर्म की संभावना हो, उसे सकर्मक क्रिया कहा जाता है। और दोस्तों अकर्मक क्रिया की बात कर ली जाए तो इसका जस्ट अपोजिट हो जाएगा कि जिस क्रिया में कर्म उपस्थित भी नहीं होता है और कर्म की संभावना भी नहीं होती है, वो होती है अकर्मक क्रिया। और अकर्मक क्रिया को उदाहरण के तौर पे समझेंगे, जैसे अकर्मक क्रिया का उदाहरण क्या हो जाएगा, जैसे दोस्तों राम सोता है, तो ये सोना जो होगा ये अकर्मक क्रिया का उदाहरण होगा। और सकर्मक क्रिया के उदाहरण की बात कर ली जाए अगर, तो सकर्मक क्रिया होगा जैसे राम खाना खाता है, राम खाना खाता है तो खाना एक ये सकर्मक क्रिया का उदाहरण हो जाएगा। और दोस्तों आप लोगों को अगर इसका डिटेल में वीडियो चाहिए तो हमने डिटेल में वीडियो अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों को सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया या संज्ञा सर्वनाम सारी चीज़ें बहुत डिटेल में पढ़ा रखी हैं, आप लोग वहां पे जाके वीडियोस देख सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, दो। क्रिया के भेद होते हैं दो, कौन कौन से? सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, कहानी शब्द का बहुवचन क्या है? कहानी शब्द का बहुवचन आप लोगों को बताना है। पहला है कहानियां, अगला है कहानियां, अगला है कहानी और अगला है कहानियों। तो दोस्तों कहानी शब्द का बहुवचन क्या होता है आप लोगों को ये चीज बतानी है। आप लोग आसान क्वेश्चन है, सभी जानते होंगे। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, कहानियां। ये कहानी का बहुवचन होता है। दोस्तों ये चीज आप लोग याद रखना। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, मच्छिका किसका तत्सम है? मच्छिका किसका तत्सम शब्द है, ये चीज पूछी गई है। पहला ऑप्शन है मछली, अगला है मक्खी, अगला है मच्छर या अगला है मिट्टी। तो दोस्तों जो मच्छिका है ये मक्खी का तत्सम होता है, मक्खी का तत्सम शब्द होता है। तो यहाँ पे भी आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, मक्खी। ये दोस्तों मक्खी का तत्सम होता है। और दोस्तों अगर मच्छर के तत्सम की बात कर ली जाए तो मच्छर का तत्सम क्या होता है? मसक। ये मच्छर लिखा है, इसका तत्सम क्या होता है? मसक। इसका तत्सम होता है मसक। और दोस्तों माटी, मिट्टी ये लिखी है, मिट्टी या माटी, इसका तत्सम क्या होता है? इसका तत्सम होता है मृत्तिका। इसका तत्सम होता है मृत्तिका।
मृत्तिका, ये मिट्टी या माटी, ये दोनों का ये तत्सम होता है। तो दोस्तों मच्छिका किसका तत्सम शब्द है? तो मच्छिका होता है मक्खी का तत्सम शब्द। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पांच। क्वेश्चन नंबर पांच है, मिठास शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग है? मिठास में ये मिठास शब्द लिखा है, इसमें किस प्रत्यय का प्रयोग किया गया है, ये चीज आप लोगों को बतानी है। पहला है मीठा, अगला है ठास, अगला है आस और अगला है प्यास। तो मिठास में किस, मिठास शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग किया है, किया गया है, ये चीज दोस्तों आप लोगों को इसमें बतानी है। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी आस। आस, इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? आस। दोस्तों अगर प्रत्यय की बात कर ली जाए, प्रत्यय कौन से शब्द होते हैं, तो इसकी भी आप लोग डिफिनीशन कहीं नोट कर लीजिए। प्रत्यय की डिफिनीशन क्या होती है? जो शब्दांश शब्दों के अंत में जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन लाते हैं उसे प्रत्यय कहा जाता है। यानी कि आप लोग मोटी भाषा में ये समझिए नॉर्मल तौर पर कि प्रत्यय वो शब्द होते हैं या शब्दांश होते हैं जो किसी शब्द के अंत में जुड़ते हैं, प्रत्यय कहे जाते हैं, और जो किसी शब्द के प्रारंभ में जुड़ते हैं वो उपसर्ग कहे जाते हैं। ये चीज आप लोग दोस्तों याद रखना। तो यहाँ पे अगर बात कर ली जाए कि मिठास, इसमें कौन सा प्रत्यय लगा है, तो इसमें आस प्रत्यय लगा है, और ये आस प्रत्यय जो है ये इच्छावाचक प्रत्यय है, इच्छावाचक प्रत्यय है दोस्तों, ये भी आप लोग याद रखना, ये इच्छावाचक प्रत्यय है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, कथित शब्द का विलोम है। कथित शब्द का विलोम क्या है ये पूछा गया है। पहला ऑप्शन है कथ्य, अगला है अकथ्य, अगला है अकथित, अगला है कथनीय। तो दोस्तों कथित, कथित शब्द का विलोम क्या होगा? कथित का विलोम होगा अकथित। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, आप लोग याद रखना। और दोस्तों अगर इसमें इसी क्वेश्चन में यह ये कह देता कि कथित, इसके लिए वाक्यांश क्या होगा, इसके लिए दोस्तों वाक्यांश होगा जो कहा गया है, ये कथित के लिए वाक्यांश होगा। कथित के लिए वाक्यांश क्या क्या होगा दोस्तों? जो कहा गया हो, आप लोग ये चीज याद रखना। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात, सूर्य का पर्यायवाची नहीं है। सूर्य का पर्यायवाची नहीं है, ध्यान देना, नहीं पूछा गया है। पहला ऑप्शन है रवि, अगला है भास्कर, अगला है हंस, अगला है सारंग। तो दोस्तों सूर्य का पर्यायवाची कौन सा नहीं होगा, ये चीज आप लोगों को बतानी है। क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी सारंग।
सारंग ये चीज दोस्तों जब हम लोग एसएससी जीडी के पेपर वहाँ प्रैक्टिस सेट हल कर रहे थे तो ये क्वेश्चन वहाँ भी बहुत बार रिपीट हुआ है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सारंग जो है ये सूर्य का पर्यायवाची नहीं है। अगर बात कर ली जाए कि सारंग यहाँ पे नहीं दोस्तों पूछा गया था, सारंग पर्यायवाची किसका है, तो दोस्तों सारंग पर्यायवाची होता है सर्प का, या आप लोग याद रखना, सारंग पर्यायवाची होता है सर्प का। बाकी अगर सूर्य के पर्यायवाची कौन-कौन से होंगे तो रवि, भास्कर, हंस, ये तीनों सूर्य के पर्यायवाची हैं। लेकिन दोस्तों सारंग, सारंग ये सर्प का पर्यायवाची है और दोस्तों ये मोर का पर्यायवाची भी कहीं-कहीं पे लिखा है, तो आप लोग दोनों चीजें याद रखना, अपने हिसाब से जैसा पेपर में ऑप्शन हो उस तरीके से आप लोग उसको सेट करना। जो सारंग है ये सर्प और मोर दोनों के पर्यायवाची होते हैं, होते हैं नहीं सॉरी दोस्तों होता है, तो आप लोग ये चीज याद रखना। यहाँ पे सूर्य का पर्यायवाची नहीं है पूछा गया था, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा सारंग। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ यहाँ पे अलंकार पूछा गया है, देखेंगे पंक्तियाँ क्या हैं। सखिन सहित हर सी अतिरानी, सूखत धानु पराजनु पानी, ये एक लाइन दी गई है, चौपाई दी गई है दोस्तों। इसमें पूछा गया है इन पंक्तियों में अलंकार कौन है। तो पहला ऑप्शन देखेंगे संभावना अलंकार, अगला है विभावना अलंकार, अगला है उत्प्रेक्षा अलंकार और अगला है श्लेष अलंकार। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर आठ में कौन सा अलंकार होगा? इसमें अलंकार होगा उत्प्रेक्षा अलंकार। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर होगा। और दोस्तों अगर उत्प्रेक्षा अलंकार की डिफिनीशन की बात कर ली जाए तो इसकी डिफिनीशन क्या होती है वो चीज़ आप लोग कहीं दोस्तों नोट कर लीजिए। जहां उपमेय में उपमान की संभावना की जाए वहां उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। दोस्तों क्या मैंने बताया, जहां उपमेय में उपमान की संभावना की जाए संभावना की जाए वहां उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। और उत्प्रेक्षा अलंकार के वाचक शब्द, यानी कि वाचक शब्द मीन्स क्या होता है कि उत्प्रेक्षा अलंकार आप लोग पहचानेंगे कैसे। अधिकतर 99% केसेस में ये होता है कि उत्प्रेक्षा अलंकार वहां पे होगा जहां पे वाचक शब्द, वाचक शब्द जैसे मन, मानो, मनुमानो, मनहु, मनहु, जन, जनहु, जनहु, ज्यों और जानो, ये वाचक शब्द प्रयोग में होते हैं उत्प्रेक्षा अलंकार में। तो दोस्तों उत्प्रेक्षा अलंकार के वाचक शब्द कौन-कौन से होते हैं? वाचक शब्द मीन्स कि उत्प्रेक्षा अलंकार जिन पंक्तियों में होगा वहां पर 99% केसेस में ये शब्द मिलेंगे आप लोगों को, मनु मानो, जनहु, मनहु, जनु, जानो, ये ज्यों, ये शब्द आप लोगों को मिलेंगे। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी उत्प्रेक्षा अलंकार। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ।
दिग्दर्शन, दिग्दर्शन का संधि विच्छेद होगा। दिग्दर्शन का संधि विच्छेद होगा क्वेश्चन पूछा गया है। पहला ऑप्शन है दिग्धन दर्शन, अगला है दिग्धन दर्शन, दिग्धन दर्शन, अगला है दिग्धन दर्शन, अगला है दिग्धन दर्शन। ये नीचे हलंत लगा है दोस्तों। तो दिग्दर्शन का संधि विच्छेद क्या होगा दोस्तों? दिग्दर्शन का सही संधि विच्छेद क्या होगा दोस्तों? दिग्धन दर्शन। ऑप्शन नंबर डी यहां पे बिल्कुल राइट आंसर होगा। और अगर यहां पे संधि की बात कर ली जाए तो इसमें संधि कौन सी है? तो इसमें दोस्तों है व्यंजन संधि। यहां पे है व्यंजन संधि, आप लोग याद रखना। दिग्दर्शन में संधि कौन होगी? संधि होगी इसमें व्यंजन संधि, ये चीज आप लोग याद रखना। और दोस्तों अगर व्यंजन संधि की डिफिनीशन की बात कर ली जाए कि व्यंजन संधि कहते किसे हैं, तो व्यंजन से स्वर अथवा व्यंजन के मेल से उत्पन्न विकार को व्यंजन संधि कहा जाता है। तो यहाँ क्वेश्चन क्या था कि दिग्दर्शन में संधि का संधि विच्छेद क्या होगा? दिग्दर्शन का संधि विच्छेद होगा दिक, का के नीचे हलंत है दोस्तों, आप लोग याद रखना, दिक धन दर्शन, ये इसका संधि विच्छेद हो जाएगा। और इसमें अगर संधि की बात कर ली जाए कि संधि कौन सी है, तो इसमें संधि होगी व्यंजन संधि। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस, जब बच्चे कहानियां पढ़ते हैं तो, जब बच्चे कहानियां पढ़ते हैं तो ये पैडागॉजी से रिलेटेड थोड़ा सा क्वेश्चन है दोस्तों, देखेंगे। पहला ऑप्शन है वे घटनाओं पात्रों में उलझ जाते हैं। अगला है वे अन्य लोगों के अनुभवों में प्रवेश करते हैं और कल्पनाशील बनते हैं। अगला ऑप्शन है उनका नैतिक विकास अनिवार्यतः होता है। अगला है वे बिना किसी उद्देश्य के पढ़ते हैं। तो दोस्तों जब बच्चे कहानियां पढ़ते हैं तो, तो दोस्तों आप लोग सभी सीटेट में पेडागॉजी सेक्शन पढ़ के आ रहे हैं, आप, आप सभी को जानकारी होगी इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका सबसे सटीक ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, वे अन्य लोगों के अनुभवों में प्रवेश करते हैं और कल्पना, कल्पनाशील बनते हैं। ये चीज इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का, ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं। ये दोस्तों दस क्वेश्चन हो गए आपके पार्ट ए में। पार्ट ए में जो सौ प्रश्न पूछे जाएंगे आप लोगों के KVS PRT के एग्जाम में, तो ये दस क्वेश्चन वहां से हो गए। और दोस्तों जो अस्सी क्वेश्चन का पार्ट टू रहेगा वहां पे हिंदी बीस नंबर की पूछी जाएगी, तो हम लोग वो भी साथ में ही हल करेंगे, क्योंकि हिंदी आप लोग जानते ही हैं कि एक जैसी ही होती है, तो हम लोग पूरे तीस प्रश्नों की प्रैक्टिस करेंगे अपने प्रैक्टिस सेट में। देखते हैं अगला क्वेश्चन है एक सौ इक्कीस। आपको पार्ट टू में एक सौ इक्कीस से हिंदी मिलने की यही संभावना है। अब बाकी वहाँ पे एग्जामिनर कैसे पेपर को सेट करते हैं, हिंदी को कैसे रखते हैं, तो वो आप लोग देखना। बाकी प्रैक्टिस सेट के हिसाब से हम लोग चलेंगे कि एक सौ इक्कीस यहाँ पे बीस प्रश्न हिंदी के होंगे। देखेंगे दोस्तों, पहला क्वेश्चन है इनमें से कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा नहीं है? भाववाचक संज्ञा किसमें नहीं है? दोस्तों आप लोग ये चीज़ ध्यान रखिए कि KVS PRT के एग्जाम में हिंदी सेक्शन की अगर बात कर ली जाए तो पूरा का पूरा ग्रामर बहुत अच्छे लेवल का पूछा गया है और बहुत अच्छी तरीके से ग्रामर, वो पूरी ग्रामर से पेपर बनाएंगे आपका, जो तीस प्रश्न बनाएंगे, तो आप लोगों को हिंदी व्याकरण पूरी अच्छी से आनी चाहिए। तो देखेंगे पहला क्वेश्चन क्या है, पहला क्या कहेंगे दोस्तों, अगला क्वेश्चन क्या है इसमें, इनमें से कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा नहीं है? कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा नहीं है? दोस्तों संज्ञा को भी मैंने अपने चैनल के माध्यम से बहुत डिटेल में पढ़ा रखा है। संज्ञा, सर्वनाम की क्रिया, विशेषण, ये सारी चीज़ें, कारक, ये सारी चीज़ें मैंने बहुत डिटेल में पढ़ा रखी हैं। दोस्तों आप लोग एक बार वो वीडियो ज़रूर देखें, चैनल को एक बार दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करें, विजिट जरूर करें चैनल को, और वो वीडियोज़ आप लोग जरूर देखिए। देखेंगे पहला ऑप्शन लिखा है मनाही, अगला है विद्वता, अगला है सोना, अगला है खुशी। तो किसमें भाववाचक संज्ञा नहीं है पूछा गया है। तो दोस्तों इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी सोना, ये भाववाचक संज्ञा नहीं है। और इसमें अगर संज्ञा की बात कर ली जाए कि इसमें संज्ञा कौन है, तो दोस्तों इसमें है द्रव्यवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा। बाकी दोस्तों ये मनाही, विद्वता, खुशी, इन तीनों में भाववाचक संज्ञा है, और जो ये सोना है ये द्रव्यवाचक संज्ञा का उदाहरण है। तो इसमें पूछा गया था कि इसमें भाववाचक संज्ञा नहीं है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, पशु चर रहे हैं, रेखांकित पद है, ये पशु में रेखांकित किया गया था, पशु चर रहे हैं, इसमें रेखांकित पद में पूछा गया है कि पशु में कौन सी संज्ञा है। पहला ऑप्शन है व्यक्तिवाचक संज्ञा, अगला है जातिवाचक संज्ञा, अगला है भाववाचक संज्ञा और अगला है द्रव्यवाचक संज्ञा। तो दोस्तों आप लोग सभी जानते होंगे, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, पशु में कौन सी संज्ञा है? पशु में होती है जातिवाचक संज्ञा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों संज्ञा मुख्य रूप से संज्ञा के कितने भेद होते हैं? पांच। संज्ञा के मुख्य रूप से कितने भेद होते हैं? पांच। कौन कौन से? पहला तो यही हो गया व्यक्तिवाचक संज्ञा, फिर जातिवाचक संज्ञा, ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया, फिर होता है भाववाचक संज्ञा, ये तीसरा हो गया, फिर होता है पदार्थ द्रव्यवाचक संज्ञा, ये चौथा हो गया, और अगली पांचवी पांचवा भेद कौन सा होता है इसका? समूहवाचक संज्ञा। आप लोग ये भी याद रखना, समूहवाचक, समूहवाचक। तो दोस्तों क्वेश्चन क्या था कि पशु चर रहे हैं, इसमें रेखांकित पद, रेखांकित पद था पशु, इसमें पूछा गया था कि कौन सी संज्ञा है, तो इसमें होगी जातिवाचक संज्ञा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। और दोस्तों संज्ञा के मुख्य रूप से कितने भेद होते हैं, तो संज्ञा के मुख्य रूप से होते हैं पांच भेद। कौन कौन से, एक बार देखेंगे फिर से। पहला है व्यक्तिवाचक संज्ञा होता है, दूसरा होता है जातिवाचक, फिर भाववाचक, फिर द्रव्यवाचक, फिर समूहवाचक। ये पांच भेद होते हैं संज्ञा के, आप लोग दोस्तों याद रखना। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 123, आप भला तो जग भला, वाक्य में रेखांकित शब्द में कौन सा सर्वनाम है? रेखांकित शब्द में कौन सा सर्वनाम है पूछा गया है। आप भला तो जग भला, यहाँ पे आप में रेखांकित है, इसमें कौन सा सर्वनाम है? पहला ऑप्शन है पुरुषवाचक सर्वनाम, दूसरा है निजवाचक सर्वनाम, अगला अगला है निश्चयवाचक सर्वनाम और अगला है अनिश्चयवाचक सर्वनाम। तो दोस्तों ये भी बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आप सभी जानते होंगे कि इसमें कौन सा सर्वनाम होगा आप में। आप भला तो जग भला बहुत ही फेमस उदाहरण है दोस्तों निजवाचक सर्वनाम का। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, निजवाचक सर्वनाम। दोस्तों निजवाचक सर्वनाम के डिफिनीशन की अगर बात कर ली जाए कि निजवाचक सर्वनाम कहते किसे हैं, तो दोस्तों आप लोग याद रखना, जिन शब्दों का प्रयोग वक्ता स्वयं के लिए करता है उसे निजवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे अपने आप और अपना। यानी कि जिन शब्दों का प्रयोग वक्ता स्वयं यानी कि खुद के लिए प्रयोग करता है वहां पे होता है निजवाचक सर्वनाम। दोस्तों याद रखना, तो यहाँ पे जैसे आप, अपना, अपने लिए, ये चीज जितने भी हैं शब्द, ये निजवाचक सर्वनाम के उदाहरण है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, निजवाचक सर्वनाम। और दोस्तों अगर सर्वनाम की बात कर ली जाए कि सर्वनाम के कितने भेद होते हैं, तो आप लोग याद रखना सर्वनाम के होते हैं छह भेद। सर्वनाम के होते हैं छह भेद। कौन कौन से? चार तो यहीं लिखे हैं, पुरुषवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। ये चार सर्वनाम ये हो गए। पांचवा कौन सा होता है? प्रश्नवाचक सर्वनाम। प्रश्नवाचक सर्वनाम पांचवा, प्रश्नवाचक, प्रश्नवाचक। और अगला कौन सा होगा दोस्तों? अगला होगा संबंधवाचक। यहां पे लिख रहा हूं संबंधवाचक सर्वनाम। तो दोस्तों सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? छह भेद होते हैं। कौन कौन से? पहला होता है पुरुषवाचक सर्वनाम, अगला होता है निजवाचक सर्वनाम, अगला होता है निश्चयवाचक सर्वनाम, अगला होता है अनिश्चयवाचक सर्वनाम, अगला होता है संबंधवाचक सर्वनाम और छठा होता है प्रश्नवाचक सर्वनाम। तो दोस्तों आप लोग ये भी याद रखना, संज्ञा के होते हैं पांच भेद और सर्वनाम के होते हैं छह भेद। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कौन सा सर्वनाम का भेद नहीं है? दोस्तों वही क्वेश्चन आ गया, अभी मैंने छह सर्वनाम आप लोगों को बताए हैं, आप लोग इस क्वेश्चन को बहुत ही इजीली कर पाएंगे। कौन सा सर्वनाम का भेद नहीं है पूछा गया है, देखेंगे। पहला ऑप्शन है पुरुषवाचक सर्वनाम, अगला है गुणवाचक सर्वनाम, अगला है निजवाचक, अगला है प्रश्नवाचक। तो दोस्तों कौन सा सर्वनाम का भेद नहीं है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, गुणवाचक।
ये गुणवाचक सर्वनाम का भेद नहीं है, ये विशेषण का भेद है। आप लोग दोस्तों याद रखना, सर्वनाम के छह भेद अभी मैंने आप लोगों को बताए। कौन कौन से? पुरुषवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम और संबंधवाचक सर्वनाम, ये सर्वनाम के छह भेद होते हैं। बाकी ये गुणवाचक जो है ये सर्वनाम का भेद नहीं होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 125, कश्मीरी सेब सिंदूरी लाल होता है। कश्मीरी सेब सिंदूरी लाल होता है। नीचे क्या लिखा है? वाक्य में रेखांकित शब्द विशेषण के किस भेद के अंतर्गत आएगा। यहाँ पे सिंदूरी को रेखांकित किया गया है और कहा गया है कि जो रेखांकित शब्द है ये विशेषण के किस भेद के अंतर्गत आएगा, ये चीज आप लोगों को बतानी है। थोड़ा सा अंदर से क्वेश्चन को पूछा है इन्होंने। तो पहला ऑप्शन है गुणवाचक, अगला है परिमाणवाचक, अगला है प्राविशेषण और अगला है सार्वनामिक। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 125 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए गुणवाचक। गुणवाचक ये हो जाएगा गुणवाचक, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर होगा। ये सिंदूरी जो है ये गुणवाचक सर्वनाम विशेषण के भेद के अंतर्गत आएगा, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 126, स्त्री शब्द का विशेषण है। स्त्री शब्द का विशेषण पूछा गया है, क्या है? पहला ऑप्शन है स्त्री, अगला है स्त्रीय, अगला है स्त्रैण, अगला है स्त्रैण। तो दोस्तों स्त्री का विशेषण क्या होता है? थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन पी केवीएस ऐसे ही बनाएगा, पेपर आसान नहीं बनाएगा दोस्तों, ये आप लोग याद रखना। तो स्त्री का विशेषण क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर 126 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी स्त्रैण, ये वाला, ये स्त्री का विशेषण होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 127, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त स्वर नहीं है? संयुक्त स्वर नहीं है पूछा है कि पहला ऑप्शन है ए, अगला है ए, अगला है उ और अगला है ओ। तो इसमें से चारों में से जो चारों विकल्प दिए हैं इनमें से कौन सा संयुक्त स्वर नहीं है? दोस्तों क्वेश्चन को हल करते करने से पहले मैं आप लोगों को स्वरों के भेद के बारे में बताना चाहूँगा। वैसे तो मैंने डिटेल वीडियो दोस्तों बना रखा है स्वर के संदर्भ में भी, तो आप लोग वो एक बार जरूर देखिएगा। तो लेकिन यहाँ पे भी समझेंगे कि स्वर, स्वर कितने प्रकार के होते हैं। अरे सॉरी दोस्तों, स्वर कितने भेद होते हैं? ग्यारह। स्वर कितने प्रकार के होते हैं? ग्यारह। हिंदी वर्णमाला में स्वर ग्यारह होते हैं, आप लोग याद रखना। और इन स्वरों को तीन भागों में बांटा गया है। कौन कौन सा? पहला होता है ह्रस्व, ह्रस्व, दूसरा होता है दीर्घ और अगला होता है, तीसरा होता है इसका संयुक्त।
संयुक्त। अब दोस्तों समझना, ह्रस्व स्वर के अंतर्गत कौन कौन से स्वर, कौन कौन से वर्ण आते हैं। ह्रस्व स्वर के अंतर्गत पहला वर्ण आता है छोटा आ, पहला आता है छोटा आ, फिर कौन सा आता है ह्रस्व स्वर के अंतर्गत दोस्तों बता रहा हूं ये चीज मैं। पहला आता है छोटा, फिर आता है छोटी, फिर आता है छोटो और आता है ऋषि। ये ह्रस्व स्वर होते हैं चार। और दीर्घ स्वर कौन से होते हैं दोस्तों? दीर्घ स्वर कौन से होते हैं? बड़ा, बड़ी और बड़ो, ये होते हैं दीर्घ स्वर तीन। और संयुक्त स्वर कौन से होते हैं दोस्तों समझना आप लोग। संयुक्त स्वर होते हैं ए, ऐ, ओ, औ, ये हैं संयुक्त स्वर। क्वेश्चन क्या पूछा गया था यहाँ पे? क्वेश्चन था दोस्तों निम्नलिखित में कौन सा संयुक्त स्वर नहीं है। तो संयुक्त स्वर मैंने कौन कौन से बताए? ए, ए, ओ, औ, ये संयुक्त स्वर होते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी, उ। उ ये संयुक्त स्वर ना होके ये उ कौन सा है? ये दीर्घ स्वर है, ये दीर्घ स्वर। ये चीज दोस्तों आप लोग कहीं नोट कर लीजिए, आप या स्क्रीनशॉट भी इसका ले सकते हैं। उम्मीद करता हूं आप लोगों ने नोट कर लिया होगा या स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो यहां पे दोस्तों संयुक्त स्वर नहीं है, संयुक्त स्वर कौन सा नहीं होगा? ये उ, ये संयुक्त स्वर नहीं है, ये कौन सा है? ये दीर्घ स्वर है। बाकी ये ए, ए, ओ और औ, ये चार होते हैं संयुक्त स्वर। उम्मीद करता हूं दोस्तों इतनी चीज बिल्कुल आप लोगों को अच्छे से क्लियर हुई होगी। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 128। जब कर्ता एक क्रिया समाप्त कर उसी क्षण दूसरी क्रिया में प्रवृत्त होता है तो पहली क्रिया क्या कहलाती है? दोस्तों ये चीज आप लोगों को बतानी है कि जब कर्ता एक क्रिया समाप्त कर उसी क्षण दूसरी क्रिया में प्रवृत्त हो जाता है, यानी कि या दूसरी क्रिया शुरू कर देता है, तो पहली जो समाप्त हुई क्रिया होती है उसे क्या कहा जाता है? पहला ऑप्शन है सहायक क्रिया, अगला है नामबोधक क्रिया, अगला है पूर्वकालिक क्रिया और अगला है भूतकालिक क्रिया। तो दोस्तों इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, पूर्वकालिक क्रिया। आप समझेंगे पूर्वकालिक क्रिया की डिफिनीशन क्या होती है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा पूर्वकालिक क्रिया, ऑप्शन नंबर सी। पूर्वकालिक क्रिया की डिफिनीशन क्या होती है कि जब कर्ता, वही डिफिनीशन लिखी है, ये डिफिनीशन पूर्वकालिक क्रिया की ही लिखी है दोस्तों। क्या होती है? जब कर्ता एक क्रिया को समाप्त कर उसी क्षण दूसरी क्रिया में प्रवृत्त हो जाता है तो पहली क्रिया को पूर्वकालिक क्रिया कहलाती है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे समझेंगे, राम ने नहाकर भोजन किया, राम ने नहाकर भोजन किया तो यानी कि एक क्रिया समाप्त हुई, यानी कि नहाने, नहाकर, नहाने की क्रिया समाप्त होने के जस्ट बाद उसने भोजन किया, यानी कि भोजन करने की क्रिया को कर रहा है। तो यहाँ पे नहाकर यानी कि नहाने में कौन सी क्रिया होगी, तो जो पहले समाप्त हुई क्रिया, समाप्त हुई क्रिया यानी कि नहाकर, नहा चुका, यानी कि वो चीज समाप्त हो चुकी है, तो पहले समाप्त हुई क्रिया यानी कि नहाकर में पूर्वकालिक क्रिया होगी, आप लोग याद रखना। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 129, कौन सा संयुक्त क्रिया का भेद नहीं है? संयुक्त क्रिया का कौन सा भेद नहीं है, ये चीज आप लोगों को बतानी है। पहला ऑप्शन है अवकाश बोधक, अगला है निश्चय बोधक, अगला है नित्यता बोधक, नित्यता बोधक, अगला है नाम बोधक। तो संयुक्त क्रिया का कौन सा भेद नहीं है, ये चीज आप लोगों को दोस्तों बतानी है। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी नाम बोधक। जो ये नाम बोधक है ये संयुक्त क्रिया का भेद नहीं है। बाकी दोस्तों ये अवकाश बोधक, निश्चय बोधक और ये नित्यता बोधक, ये तीनों संयुक्त क्रिया के भेद हैं। नाम बोधक ये संयुक्त क्रिया का भेद नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 130, बर्बर। बर्बर का विलोम शब्द है, ये शब्द है बर्बर, इसका विलोम पूछा गया है, क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। पहला है दुर्लभ, अगला है निर्मल, अगला है सुंदर और अगला है सभ्य। तो दोस्तों बर्बर का विलोम क्या होता है, बर्बर का विलोम होता है सभ्य। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों अगर दुर्लभ के विलोम की बात कर ली जाए तो दुर्लभ का विलोम क्या होता है, दुर्लभ का विलोम आप सभी जानते होंगे होता है सबल। और सुंदर का, सुंदर का विलोम होता है कुरूप, कुरूप। और निर्मल का विलोम क्या होता है, मलिन, मलिन। <coughs> सॉरी दोस्तों। तो दोस्तों क्वेश्चन क्या था, बर्बर का विलोम शब्द क्या होगा, तो इसका विलोम होगा ऑप्शन नंबर डी शब्द सभ्य। और अगर दुर्बल के विलोम की बात कर ली जाए तो दुर्बल का विलोम होता है सबल, और सुंदर का विलोम होता है कुरूप, और निर्मल का विलोम क्या होता है, मलिन। आप लोग दोस्तों ये चीज भी कहीं नोट कर लेना। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 131, उद्दत का विलोम शब्द है उद्दत, इसका विलोम क्या होगा? पहला ऑप्शन है सौख्य, अगला है विनीत, अगला है उत्तम, अगला है कोमल। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 131 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी विनीत।
उद्धत का विलोम क्या होगा? विनीत। आप लोग दोस्तों याद रखना, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों उत्तम का विलोम क्या होता है? अधम। उत्तम का विलोम क्या होता है? अधम। आप लोग ये चीज भी कहीं नोट कर लीजिए। तथा दोस्तों अगर आगे बात की जाए, कोमल का विलोम क्या होता है? कठोर। इजी है तो आप लोगों को पता ही होगा दोस्तों, कोमल का विलोम क्या होता है? कठोर। तो उद्धत का विलोम क्या होता है? विनीत। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। और उत्तम के विलोम की बात कर ली जाए तो उत्तम का विलोम होता है अधम और कोमल का विलोम क्या होता है? कठोर। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 132, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? यानी कि दोस्तों लिंग से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा आपके पेपर में जरूर। स्त्रीलिंग कौन सा शब्द है पूछा गया है। पहला है फुटपाथ, अगला है स्कूल, अगला है स्टोव, अगला है केतली। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 132 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, केतली। केतली ये स्त्रीलिंग है, बाकी स्कूल, फुटपाथ और स्टोव ये पुल्लिंग है, ये पुल्लिंग है। बाकी ये केतली जो है ये स्त्रीलिंग होगा। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 133। क्वेश्चन नंबर 133 है, निम्न में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? कौन सा शब्द पुल्लिंग है? पहला ऑप्शन है दया, अगला है माया, अगला है भाषा, अगला है आभार। तो कौन सा पुल्लिंग होगा? क्वेश्चन नंबर 133 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आभार। आभार ये है, ये पुल्लिंग शब्द है। बाकी ये दया, माया, भाषा ये तीनों स्त्रीलिंग शब्द के उदाहरण हैं और बाकी ये जो आभार है ये पुल्लिंग है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसको भी आप लोग कहीं नोट कर लेना है, याद रखना। आगे बढ़ते हैं, अगला शब्द है कवि का स्त्रीलिंग रूप है। बहुत ही फेमस क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट भी है, वर्तनी भी इसकी पूछी गई है बहुत बार। और स्त्रीलिंग, यहाँ पे क्वेश्चन स्त्रीलिंग पूछा गया है कि कवि का स्त्रीलिंग क्या होगा, तो कवि का स्त्रीलिंग क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी कवयित्री। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, कवयित्री। और दोस्तों कवित्री की ये वर्तनी की दृष्टि से भी आप लोग देख लीजिए, कवयित्री होता है ये, इसकी वर्तनी बहुत बार एग्जाम में पूछी गई है। बाकी ये कवि का स्त्रीलिंग रूप होता है, आप लोग ये भी याद रखना। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 135, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द बहुवचन है? कौन सा शब्द बहुवचन है? एक वचन बहुवचन से भी आपके पेपर में क्वेश्चन आना है, तो दोस्तों आप लोग प्रैक्टिस करके और टॉपिक को, जो टॉपिक हैं आपके पेपर में वहां से आप लोग टॉपिक तैयार करके बिल्कुल जाइए। और जितनी अधिक आप लोग प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आप लोगों के लिए पेपर में आसानी होगी। देखेंगे, पहला ऑप्शन है पौधा, अगला है लड़का, अगला है प्राण और अगला है पुस्तक। तो कौन सा बहुवचन है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर सी आप लोग देख रहे होंगे प्राण।
ये बहुवचन है। बाकी ये पौधा, लड़का और पुस्तक, ये तीनों एक वचन है। प्राण जो है ये बहुवचन होता है, आप लोग याद रखना। जैसे दोस्तों बोला जाता है कि प्राण निकल गए, तो दोस्तों जो प्राण है ये बहुवचन होता है। ये क्वेश्चन नंबर 135 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 136, हास का विलोम शब्द है। हास का विलोम शब्द पूछा गया है। पहला है विहास, अगला है आहास, अगला है निहास और अगला है रुदन। तो दोस्तों हास का विलोम क्या होता है? हास का विलोम होता है रुदन। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर होगा। और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक से दो बार ये क्वेश्चन परीक्षा में पूछा जा चुका है। हास का विलोम क्या होता है? रुदन। आप लोग दोस्तों याद रखना। क्वेश्चन नंबर 136। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 137, निम्नलिखित में से कौन सा समुद्र का पर्यायवाची नहीं है? समुद्र का पर्यायवाची नहीं है। पहला ऑप्शन है अम्बुद, अगला है पारावार, अगला है अरणव, अगला है पयोधि। तो समुद्र का कौन सा पर्यायवाची दोस्तों नहीं होगा, ये चीज आप लोगों को बतानी है। तो क्वेश्चन नंबर 137 का राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए अम्बुद। अम्बुद ये दोस्तों ये समुद्र का पर्यायवाची नहीं होगा, आप लोग दोस्तों याद रखना। ये अम्बुद समुद्र का पर्यायवाची नहीं है। और अगर इसके बात कर ली जाए ये पर्यायवाची है किसका, तो ये दोस्तों बादल का पर्यायवाची है। ये अम्बुद जो है ये बादल का पर्यायवाची है दोस्तों, आप लोग ये भी याद रखना। बाकी दोस्तों जो ये पारावार, अर्णव और पयोधि ये तीनों समुद्र के पर्यायवाची हैं, ये तीनों समुद्र के पर्यायवाची होंगे। और जो ये अम्बुद है ये अम्बुद बादल का पर्यायवाची होता है, न कि समुद्र का। तो क्वेश्चन नंबर 137 का राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 138, आकाश में चंद्रमा चमक रहा है, रेखांकित शब्द का पर्यायवाची नहीं है, नहीं है पूछा गया है, यानी कि आकाश का रेखांकित कौन है यहाँ पे? आकाश। आकाश का पर्यायवाची कौन सा नहीं है, ये चीज आप लोगों को बतानी है। पहला ऑप्शन है व्योम, अगला है गगन, अगला है रसाल और अगला है नभ। तो दोस्तों आप सभी जानते होंगे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी रसाल। रसाल ये आकाश का पर्यायवाची नहीं है, ये किसका पर्यायवाची होता है? ये आम का पर्यायवाची होता है रसाल। आप लोग दोस्तों याद रखना। बाकी व्योम, गगन, नभ ये तीनों आकाश के पर्यायवाची हैं, आप लोग दोस्तों ये चीज भी याद रखना। और आम के पर्यायवाची की और बात कर ली जाए दोस्तों तो आम के अन्य पर्यायवाची क्या क्या होते हैं, जैसे आम्र, अमृत फल, रसाल, सहकार, ये आम के अन्य पर्यायवाची शब्द होते हैं, ये चीज आप लोग याद रखना। तो क्वेश्चन नंबर 138 का राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी रसाल।
आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस, राम खाता होगा किस काल का उदाहरण है? राम खाता होगा ये पूरा वाक्य दिया है, ये किस काल का उदाहरण है पूछा गया है। पहला है संदिग्ध वर्तमान, अगला है संदिग्ध भूत, अगला है संदिग्ध भविष्य और अगला है सामान्य भविष्य। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, संदिग्ध वर्तमान। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर होगा, संदिग्ध वर्तमान। दोस्तों जब इस वाक्य में संदिग्ध वर्तमान काल होगा, राम खाता होगा। और दोस्तों अगर संदिग्ध वर्तमान काल के डिफिनीशन की बात कर ली जाए तो इसकी डिफिनीशन क्या होती है, ये चीज़ भी आप लोग कहीं नोट कर लीजिए। जिससे क्रिया के संपन्न होने में तो संदेह प्रकट होता है, परंतु उसके वर्तमानता में कोई संदेह नहीं होता, वहां पे संदिग्ध वर्तमान काल होता है। जैसे वह खाता होगा, जो आपके क्वेश्चन में दिया है वह खाता होगा या राम खाता होगा, और दोस्तों जैसे गाड़ी आती होगी, ये संदिग्ध वर्तमान काल के उदाहरण होते हैं, आप लोग याद रखना। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है और आज के प्रैक्टिस सेट नंबर एक का हिंदी का अंतिम क्वेश्चन। पहल क्वेश्चन है दोस्तों, पत्थर का पर्यायवाची नहीं है। पत्थर का पर्यायवाची पूछा गया है कि कौन सा नहीं है। पहला ऑप्शन है पाहन, अगला है उपल, अगला है पाषाण और अगला है उरग। तो पत्थर का पर्यायवाची कौन सा नहीं होगा? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा उरग। उरग ये पत्थर का पर्यायवाची नहीं होता है, उरग जो होता है ये सर्प का पर्यायवाची होता है, आप लोग याद रखना। उरग पत्थर का पर्यायवाची नहीं होता है, उरग सर्प का पर्यायवाची होता है। और दोस्तों सर्प के अन्य पर्यायवाची शब्दों की बात कर ली जाए तो सर्प के अन्य पर्यायवाची कौन-कौन से होते हैं, जैसे नाग, अहि, भुजंग, व्याल, सांप, सारंग, ये सर्प के अन्य पर्यायवाची होते हैं। और दोस्तों पत्थर के पर्यायवाची शब्दों की बात कर ली जाए अगर तो पाषाण, अस्म, पस्तर, पाहन, ये पाहन, पाषाण और उपल, ये सारे पत्थर के पर्यायवाची होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 140 और आज के प्रैक्टिस सेट एक का अंतिम क्वेश्चन था कि पत्थर का पर्यायवाची कौन सा नहीं है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर होगा। ये उरग पत्थर का पर्यायवाची ना होके किसका है, सर्प का पर्यायवाची है। तो दोस्तों ये था आज का practice set KVS PRT की परीक्षा के संदर्भ में। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए और चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब कीजिए। हमारे चैनल के दोस्तों माध्यम से आप लोगों के लिए KVS PRT के एग्ज़ाम की अच्छी तरीके से प्रिपरेशन कराई जाएगी। तो दोस्तों चैनल के साथ जुड़े रहिए और अपने फ्रेंडों को भी वीडियो शेयर कीजिए।
मिलते हैं दोस्तों अपनी अगली क्लास में एक अगले नए प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।